प्रोपर्टी गुरुकुल चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारा चैनल आपको बेस्ट एक्सपर्ट एडवाईज इन रियल स्टेट और रियल स्टेट में ट्रेनिंग देने का काम करता है और मैं हूँ राजवन सिंह वहली रियल स्टेट मेंटर, रियल स्टेट गुक्स का उथर और अड मोर्टिवेशन स्पीकर आज का टॉपिक रियल स्टेट से हटके है ठोड़ा जनरल और आपके रिलेशन के उपर है कि हमने किसी बहर वाले बन्दे के साथ किस तरीख से बैटर रिलेशन बनाने हैं better relations रख सकते हैं उसके बारे में हमने क्या उसके बारे में पूछना है क्या नहीं पूछना इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा और सबसे पहले ये मैंने लिखा take care of your dialogues at the time of meetings जब आप किसी को मिल रही हो पहली बार ये दूसरी बार दस्वी बार चौत्री बार मिले हो मिलते समय अपनी किस बात का ध्यान रखना है जब भी मिलते हो तो सबसे पहले मैंने लिखा है personal info मतलब personal information के बारे में देख के बात करनी है कई बंदे ऐसे देखा है मैंने के अपनी personal information share करने में shy feel करते हैं शर्म महसूश करते हैं किसी के बारे में आप पूछना चाते हो उसकी social activity के बारे में पूछना चाते हो या उसकी कास्ट के बारे में पूछना चाते हो या उसके धर्म के बारे में पूछना चाते हो मेरे को याद है बलवीर सिंग, डॉक्टर बलवीर सिंग जो आम आदमी पार्टी के विदाई का चुनाव लड़ रहे हैं उनको 2017 मेरे सामने किसी ने पूछा था कि बलवीर सिंग जी आपकी कास्ट क्या है तो हलागे बलवीर सिंग सेनी है, उनको सभी को पता है वो कहता मेरी कोई कास्ट में, आप आगे से मेरे को इस बारे में सवाल भी नहीं करना मेरा नाम बलवीर सिंग है और मेरी यही कास्ट है और यही मेरा गोतर है कई बंदे नहीं बताना चाहते तो हमें उसके बारे में नहीं पूछना चाहिए कई बंदे मतलब हम समझते हैं के थोड़े लोर कास्ट के हिसाब से वो अपनी बात नहीं बताना चाते हैं अपनी कास्ट के बारे में या अपनी उसके बारे में नहीं बताना चाते हैं तो हमने नहीं पूछना किसी कए पेरेंट्स कोई ग्रीब है कोई मजदूरी कर रहा है और आपके सामने आदमी खड़ा है वो आप उसके पूछे हो गए कि वो तुमारे फादर क्या करते हैं कई बार बंदा टाल देते हैं तो उस यदि वो टाल रहा है तो हमने समझ जाना है क कि कि independent कि बंदे होतपेश शर्म महसूस करते हैं कि यार मैं तो जो हूँ ठीक है मेरे फादर जो हैं वो यह काम करते हैं और उनका हाला के एंडीवर होता है कोशिश होती है कि उसको अपने फादर का स्टेटस भी उच्छा करें लेकिन कई बार कई हलात ऐसे बन जाते हैं कि वो नहीं कर सकते उच्छा नहीं होता तो हमने उनको यह रिलाइज नहीं करना कि आप एक गरीब आदमी के बेटे हों यह नहीं कोई बताना चाहता है तो ठीक है बड़ी है हमें को पूछता है मैं छेर पे द्हाडी का काम करता रहा हूं फैक्टरी में एक सौसीर में मिहने वर मैंने काम किया मैं मिजदूर रहा हूं मेरे को कोई दिक्कत नहीं कोई आदमी नहीं बताना चाहता तो उससे मत तो हमने ऐसी बात हमें अपनी काम पर फोक्स करना है कि हम उस आदमी के पास बैठे हैं यह उस आदमी के पास हमारा क्या काम है किस तरीके से लिए उसके परसनल इंफरमेशन तब तक नहीं जाना जब तक आपने उसके साथ करोड़ों रुपे का लेन देनी करना छोटी मोटी कிरिफड़ों जूर्न जो होती है ट्रांजक्शन है झानोग के रहले किस त्रीके से तो इतनी दो बात ठीक है आपने उसके पोत्र नहीं फोलने जैसे सुने मैंने पोत्रे फोलने का मतलब इसके पूरा खांदान को चांदना नहीं हिए जहां भी जो भी तो बहें रहता है इस बात से उसका जो confidence है आपके साथ बना रहता है कई बार आदमी में सावने वाले आदमी में जब हम ऐसा स्वाल उससे पुछते हैं उसके complex आ जाता है inferiority complex आ जाता है तो हमने उसको अपने से inferior महसूस नहीं करवाना मैंने राज़स्तान में देखा है SCST की जमीन सस्ती मिलती थी वहां पर वो जो लोग थे वहां के लोग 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 थे वो उनको यह रिलाइज कराते थे कि तुम SC हो तुम ST हो यह नहीं ऐसी बात नहीं करनी SCST थे हमने कहले लिए हम कहते हैं कि कुदर्ट के साब बंदे जब एक मतलब एक नूर पे सब जग उपजा कौन पले को मन दे मतलब प्रमात्मा ने जो बना है सभी को ब्रबर बना तो हम कौन होते हैं उनसे पूछने वाले कोशिच करो कि उसकी परसनल इंफरमिशन हाँ यदि आप वो बताना चाहता है तो ठीक है कोई बात नहीं फिर वह उ हो जाती है और वो इस तरीके की मिस होती है कि वो आपके साथ शायद कई बार शेर नहीं करना चाहते कोई वैसे जनरल मिस है तो अलग बात है कई बंदे वैसे इरिटेट हो जाते मैं आपको मजाक वाली बात भी एक सुना देता हूं हमारे मास्टर निरिंदर शर्मा यहां बनूड में थे उनके फादर की डेथ होई तो उन्होंने टेप रिकॉर्ड में रिल रिकॉर्ड की और रिल रिकॉर्ड करके टेप रिकॉर्ड को वहां ड्रैंग रूम में रख लिया जब कोई आता था कि आपके फादर को क्या हुआ तो वो उसका टेप का बटन दबा देत تھی कि यह सुन लो कि मेरे को पता है कि तुमने क्या पूशन है कि थै मैं बोल बोल के पागल हो जाता हूं सारी दिन में तो ये ये टेप सुनो आप को पता लग जाए का मेरे फादर को क्या हुआ है ये तो चलो हशी के हो मतलब बहुत फंदी करिक्टर था बंदा और यह जो बात है बात बिल्कुल सची है मतलब बात सची है लेकिन उसके बात करने का ढ्धंग ऐसा था को आदमी आपट website को हेंडल कर लिता ता तो हेंडल करने में Miss है कई बार मैंने ये देखा किई बार किसी के बच्चे ने भाग के शादी कर ली तो हम उसके पास जाते हैं और वो बंदा पहले अंदर से बहुत दुखी है तो हम मिर्च मसाले लगा लगा के उससे पूछती है तो वो आदमी आप से परिशान होता है और आपके उपर वो अपना गुसा निकालने दख जाता है कि तो तो ऐसी बात नहीं करनी हमें उस आदमी के साथ the relation जो है उसको कासे यह level में बाहर हैं फसे हुए हम जाके उनका हमदर्दी के साथ साथ यदि हमदर्दी करते हैं फिर तो ठीक है हम कई बार उनको क्या जूरूरती वहां बेजने की आप पागल हो भुके मर रहे हुए ऐसी बाते नहीं करनी वह जो आदमी यूक्रेयन में फजा हुए उसका परिवार दु आ सके शेयर कर सके ऐसे नहीं कि हम कोई नेक्टिविटी फलाते रहे तो और नेक्टिविटी से नराज हो जाए और हमें उठने के लिए बोल दे के यार आप उठके यहां से जो मैं आप से कोई बात नहीं कर देंगा इस बात का आपने ध्यान रखने नमबर तीन पर मैंने नेक्टिविटी नेक्टिविटी किसी बंदे के जब हम मिलने जाते हैं उसके बारे में उसकी जो नेक्टिविटी है या किसी तरीके की आप में नेक्टिविटी है यह नहीं बताना यह मतलब बात डिसकस नहीं करनी बी पॉजटिव बी पॉजटिव हर समय आपने result बहुत अच्छा हैगा सामने वाला बंदा भी आपको लाइक करेगा मैंने कई बार देखा बंदा हॉस्पिटल में गया हॉस्पिटल में एडमिट हो रहा है और वहां पर जाके उल्टी बातें करते हैं लोग कि यार आपको तो बहुत सीरिस बिमारी है ऐसे बिमारी वाले बंदे तो कम बचते हैं ऐसे बिमारी वाले बंदे तो बहुत जल्द निकल जाते हैं दुनिया से और नहीं यार ऐसी बलके ऐसी एक्जमपल देनी है जिसमें उसको खुंसला मिल जाए कि यार मेरे को कुछ नहीं होने वहला आप ये कितने आदमियों की आप एक्जमपल दे सकते हो जिसमें आप वंडर मैन जो है उसकी एक्जमपल दे सकते हो अरनुमा सिना की एक्जमपल दे सकते हो बहुत एक्जमपल जैसी हैं जो मतलब उपर ले घर से उपर जाके वापिस आ दिया था डॉक्टरों ने और उसके बाद भी वो जीवत है आज वो फर्स ब्लेड रणर ऑफ इंडिया तो मतलब हमने वहां जाके उसको हौसला दे सकते हो तो जरूर देना है हौसला देने के लिए हम जाते हैं किसी मरीज का हाल पूछने के लिए उसको नेक्टिविटी के सा जैसे करोना पिछे चल रहा था करोना में हर आदमी बचना चाहता था यदि आपको क्रोना होगा हुआ है कोई दिक्कत नहीं हो जाता है सामने वाले बंदे को बताओ कि यार मेरे को यह प्रावलम है आप थोड़ा दूर रहो यदि वह सामने वाला बंदा पेशेंट है तो उसको भी हम बता सकते हैं कि यार ऐसे ऐसे आपको हुआ हुआ है थोड़ा सा सैड पे रहो यदि हम हमें करोना हुआ हुआ हम उसको सामने वाले को नहीं बताते तो वह भी हमें बहुत जदा मतलब बुरा बला बोल सकता है कि यार तेरे को तो तू मरेगा और मेरे को साथ ले पास जाने से होती है، मासक है जरूरी दोगज की दूरी यह वाते जो नोट की हैं यह जरूर रखके अपनी जिंदगी में द्यान में रखना है ताकि आपके साथ ऐसा बंदा कोई बिहार न करे गल्त बिहार न करे जिससे आपकी गल्ती इणिवालव हो यह क्योंकि यदि आप इस त्रीके की गलती करोगे तो सामने वाले बंदे पर बैड इफेक्ट पड़ता है और आपका जो उसके उपर इंप्रेशन है चाहिए जितना मर्जी बढ़िया हो वह इंप्रेशन डौन हो जाता है कम हो जाता है सो दोस्तों इन ऐसी बातों का ध्यान रखना है कई बार हम उसके सोर्स ओफ इंकम पूछने लग जाते हैं कोई और पूछने शुरू कर यह दियों पताना चाहता है कंफर्ट जोन में है तो पूछ लेना नहीं तो कुछ नहीं पूछने की जूरुत उसके साथ आपको मतलब है आप उससे बात करो इतना तो आपकी जान पैचान है यह तो नहीं जा रहे है उसके पास यदि फस दे भी जा रहे हो तो उतनी बात करो सारी चीजें एक दिन में नहीं पूछने दीरे दीरे आगे बढ़ना और दीरे दीरे आगे बढ़ते हैं आपको सारी की सारी इंफर्मि जो हमें वो सामने वाला दिखा देता है वो कागज ले के आ जाते हैं क्यों वहां पर हमारा को रिष्टेदार हमारा को दोस्त वाल उड़ोता है तो वह ले के चला जाता है के नहीं जी जो मैं बैठा हूं बीच में बस यह जब के मैं बैठने वाली बात मैं कहता हूं वह आद करना शेर करना यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबादो कोई सवाल हो आपका कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो बहुत जल्द मिलने वाला हूँ आपसे आप इस तरीके की बतें सीखते रहो और पढ़ेंगे हम तभी तो आगे बढ़ेंगे हम हम आगे बढ़ें सभी आगे बढ़ें मिलके आगे बढ़ें ऐसी मैं कामना करता हूँ पढ़ेगा इंडिया तभी तो पढ़ेगा इंडिया आपका दोस्त आपका होस्त राजवन सिंग मुखली